प्लान्स मैं बहुत बना के रखता हूँ ज़िंदगी में। मैं दस प्लान बनाता हूँ और मेरे साथ ये ऐसा होता, अपनी औकात से बड़े सपने देखता हूँ, बचपन से देखे, पहुँचा, और बड़े सपने देख रहा हूँ। अभी आपको बताऊँगा तो आप शायद हंसोगे, लेकिन वो मैं कर दूंगा दस साल में, बारह साल में, पंद्रह साल में।
हम्म। हम्म।
आपको कोई बंदा आया था मेरे पास, इसने कर दिया, इसने कर दिया।
मैं नहीं हंसूंगा। हम्म।
तो बहुत सारे प्लान हैं। दस प्लान बनाता हूँ, तीन पे काम करता हूँ, इतने फोकस से काम करता हूँ कि कुछ और नहीं देखता। तीन चलते हैं, अगले सात रुक जाते हैं। उसके बाद अगले तीन वो आते हैं जो मैंने अगले साल के लिए सोचे थे, वो मेरे पास चल के आते हैं कि अरे तुम ये क्या कर रहे हो, तुम ये करो, अरे ये तो मैंने अगले साल करना था, ये अब आ गया।
हम्म। हम्म, ओके।
बॉलीवुड मेरे पास आया, मैं बॉलीवुड के पास नहीं गया।
हम्म।
They came to me, I was in Mohali.
Shiv ji ने उनको पुश किया आपकी ओर।
मैंने गाना बनाया भोले बाबा पे 2013 में, शिवरात्रि पे बना बाई चांस हो। गाने का नाम है झूम, बहुत ज़बरदस्त गाना, मैं रिलीज़ करूँगा जल्दी किसी भी शिवरात्रि पे।
आप और भी गाने बनाने वाले हो ऐसे धार्मिक?
बने हैं, एक मैंने शायरी लिखी थी, शायरी पे गाना मैंने बनाया, गाने का मैंने 52 सॉन्ग्स बनाए। मैं अभी बताता हूँ आपको, मैं ये एल्बम जिसके सिलसिले में मैं आपके पास आया हूँ, honey थ्री पॉइंट ओ, ये एल्बम डिज़ाइन करी मैंने सितंबर में। उससे पहले मैं शराब पी रहा था थोड़ी थोड़ी, इतनी ज़्यादा नहीं, और मेरा कुछ करने का मन नहीं था, और जो इक्का दुक्का शोज़ आ रहे थे वो कर रहा था, पैसा कमा रहा था थोड़ा बहुत। तो मेरे को किसी ब्राह्मण ने बोला था कि आप गंगा जी होके आओ, तो मैंने कहा चले जाऊँगा। तो मेरे को जन फरवरी में बोला था, और मैं गया, सब मैं अमेरिका गया, अमेरिका से बहुत शराब पी और वहाँ से वापस आया। मैंने गंगा जी चलेंगे, गंगा जी गया, मैं स्नान किया, पूजा करवाई मैंने, उसी ब्राह्मण ने आके करी, और वापस आया, मैंने सारी बोतलें उठा के फेंक दी स्टूडियो से। मैं कहा कोई नहीं दारू पिएगा, अब काम करेंगे। गाने बनाने शुरू करे, एक रात में चार गाने बन गए। मैं कह रहा तो साला एक रात में चार गाने बन गए, टूटी खुली कुछ अजीब सी अपने आप गाने बनने लग गए। तो मैंने फिफ्टी टू सॉन्ग्स बनाए हैं दो महीने में, सितंबर और अक्टूबर में। और अभी एक लेटेस्ट मैंने स्पिरिचुअल गाने तो हैं मेरे पास, तीन चार और भी हैं। एक मेरा गाना है, वो गाने में बात नशे की हो रही है, लेकिन मैंने कई लोगों से ये सुना है और बड़े अच्छे खासे लोगों से ये सुना है कि हमें बड़ी स्पिरिचुअल वाइब आती है उससे। गाना मनाली ट्रांस मेरा,
<laughs> हम्म, हम्म,
जब मैं वो बना रहा था, तो मेरे हिसाब से हर गाने में स्पिरिचुअलिटी है, तभी वो मेरे गानों की लोगों के दिलो दिमाग तक नहीं जाती, रूह तक जाती है।
हम्म, ओके। um, आपके अगले वाले गाने के बारे में कुछ बताइए सर।
गाने का नाम है नागन। तो उसमें पंजाब के अमर सिंह चमकीला जी, जिनको मैंने काफ़ी सुनना शुरू किया लिरिकली, और उनका वोकल टेक्सचर बहुत डिफरेंट है। तो जब मैं पहले गाने निकाल रहा था दस साल पहले, जैसे ब्राउन रंग, ब्लू आइज, देसी कलाकार, they are all western melodies. तो इस बारी मैं कुछ डिफरेंट कर रहा हूँ, मैं फोक टेक्सचर यूज़ कर रहा हूँ, but the beat is hip hop, and I shot the video in Mexico with bloody fifty girls in bikini. It's a total contrast.
hmm,
लोग कहेंगे क्या किया इस आदमी ने, क्या ज़रूरत थी ये सब करने की, बट वो मेरे को विजुअल वही दिख रहे थे उसमें कि मैं इसमें ये विजुअल दूंगा और बिल्कुल डिफरेंट कलर्स होंगे और ग्लैमर होगा, too much too much skin show होगा, और ये इसको मैं ऐसे ही प्रेजेंट करूँगा।
हम्म, ओके। आप बहुत ब्लेस्ड इंसान हो कि इतने आइडियाज सामने से आते हैं, सर्कमस्टेंसेस सामने से आते हैं आपके लाइफ में।
हाँ, हाँ, अपने बात है।
मतलब कुछ तो किया आपके सोल ने शायद पिछले जन्म में, I don't know what, but
हम्म। मेरी डॉक्यूमेंट्री में इस सवाल का जवाब है। मुझे पता है मेरी सोल ने पिछले पांच जन्म में क्या किया।
आपने कुछ रिग्रेशन थेरेपी की थी फिर?
कोई थेरेपी नहीं करी, अपना ध्यान है मेरा, अपना बिलीव है मेरा, बहुत स्ट्रांग है।
मतलब ओके, ओके,
मैं डॉक्यूमेंट्री में इसके ऊपर इस उंगलियों पे मैंने चीज़ें बताई हैं, ज़रूर देखिएगा।
डेफिनेटली आपके लिए स्पिरिचुअलिटी क्या है?
मेरी स्पिरिचुअलिटी क्या है?
आपके लिए स्पिरिचुअलिटी का मतलब क्या है?
संगीत और प्रेम।
ओके ओके एंड में हनी भाई आपसे बस एक सवाल पूछना चाहूँगा कि आपके लाइफ की सबसे सुंदर मोमेंट के बारे में बताइए। जो एक सबसे सुंदर मोमेंट थी।
जब मेरी बहन की शादी हुई थी।
क्यों?
ऐसे ही, क्योंकि उसने अपनी 2007 में जब मैं पंजाब शिफ्ट हुआ तो वो कॉलेज में पढ़ रही थी, ठीक है, और मैं 12 तक पंजाब में रहा, वहाँ काम कर रहा था, सैटरडे संडे घर आता था दिल्ली, टाइम नहीं दे पाता था। और 12 13 14 में मैं स्टार बन गया, बहुत पैसा कमाया, बहुत टूरिंग कर रहा था, उनसे मिल नहीं पा रहा था। 14 में सब क्रैश हुआ, मैं जब घर पहुँचा तो मेरे माँ बाप मेरी बहन थी। तो मैंने कहा साला मैंने इनको सारी ज़िंदगी वक्त नहीं दिया, अब जब मैं इनके पास वापस आया तो कैसे आऊँ ऐसे। और उसके बाद धीरे धीरे ठीक नहीं हो रहा था, लेकिन मेरे को बोल, मैं सबको घर पे बोलता रहा इसकी शादी करो, उसको भेजो इसकी शादी करो, उसको भेजो। तो बोलती भाई जब तो ठीक होगा ना मैं तब जाऊँगी। तो मुझे आज भी याद है जब उसकी शादी हुई तो मैं ठीक नहीं था पूरा, मेरे को सिम्टम्स आते थे, लेकिन वो एक सपना था मेरा कि मेरी बहन की शादी होगी, जिसने अपनी जवानी ख़राब करी मेरे लिए, इंतज़ार किया, किसी आशिक के लिए नहीं इंतज़ार किया, एक भाई के लिए इंतज़ार किया कि ये ठीक होगा तो ये मुझे डोली में बिठा के भेजेगा। तो ब्यूटीफुल मोमेंट था मेरी लाइफ का।
हनी भाई की लाइफ पर एक मूवी बननी चाहिए।
<laughs> बनेगी, मार्टिन स्कॉर्सेसी बनाएगा या रिडले स्कॉट, और अंग्रेजी में बनेगी।
<laughs>